नमस्कार, आज हम पढ़ेंगे connection and start of slip ring motor. Slip ring motor को CONNECTION कैसे होते हैं और उसको किस प्रकार से स्टार्ट करते हैं वो चीज़ पढ़ेंगे। इसको समझने से पहले हम SLIP RING MOTOR के कुछ SLIP RING MOTOR के बारे में समझते हैं कि SLIP RING MOTOR क्या होती है। जनरली आपने देखा होगा इंडस्ट्रीज़ के अंदर अपने स्क्वायरल केज मोटर का जब उपयोग करते हैं तो स्क्वायरल केज मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क लो होता है और स्टार्टिंग करंट जो होती है उसकी हाई होती है। तो स्टार्टिंग करंट हाई होने के कारण क्या होता है, स्टेटर वाइंडिंग जलने का खतरा रहता है या उस मोटर को नो लोड पे स्टार्ट करना पड़ता है। इंडस्ट्रीज़ के अंदर बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस होते हैं जिनमें ऑन लोड स्टार्ट करना पड़ता है। मोटर जब स्टार्ट होती है तब भी लोड उसके अंदर जुड़ा हुआ रहता है। तो उस कंडीशन के अंदर अपने को SLIP RING MOTOR लगानी पड़ेगी। SLIP RING MOTOR में क्या होता है पहले ये चीज़ समझते हैं। SLIP RING MOTOR में भी स्क्वायरल केज प्रकार के मोटर की तरह ही एक स्टेटर वाइंडिंग होती है और एक रोटर वाइंडिंग होती है। स्टेटर वाइंडिंग को सीधे अपने डेल्टा कनेक्टेड ही रहते हैं और तीनों फेज सप्लाई उस पर डायरेक्ट जोड़ देते हैं। रोटर वाइंडिंग की बात करेंगे तो रोटर वाइंडिंग को अपने क्या करते हैं, स्टार कनेक्टेड रखते हैं। एक पॉइंट जोड़ दिया अपनों ने यहाँ पे और बाकी तीनों वाइंडिंग के एक एक सिरे को स्लिपिंग से बाहर आउटपुट में रोटर रेजिस्टेंस पर दे देते हैं। तो ये मोटर के अंदर के कनेक्शंस या वाइंडिंग को इस प्रकार से अपने समझ सकते हैं। ये स्टेटर वाइंडिंग है और ये रोटर वाइंडिंग है। स्टेटर वाइंडिंग सीधा अपने डेल्टा कनेक्टेड है और रोटर को अपने स्टार कनेक्टेड रखते हैं और एक एक वायर को सीधा बाहर ले लेते हैं। अब बाहर कैसे लेते हैं वो चीज़ यहाँ समझते हैं। SLIP RING MOTOR के अंदर ये तीनों SLIP RING लगा रखी है अपनों ने। इन तीनों SLIP RING से अपना जो वायर है वो सीधा अपनों ने एक जो है रियोस्टेट के अंदर दे दिया अपनों ने। रियोस्टेट में तीनों वाइंडिंग, तीनों वाइंडिंग का एक एक सिरा रियोस्टेट में आया। यहाँ पे रेजिस्टेंस लगे हुए हैं। अब रेजिस्टेंस में क्या हो गया कि जब अभी ये तीनों पॉइंट अभी ओपन है तब तक तो मोटर अपना कोई टॉर्क उत्पन्न नहीं करेगी, लेकिन जैसे ये इस हैंडल को थोड़ा घुमाया तो यहाँ आएगा तो तीनों जो रेजिस्टेंस है वो एक एक फेस की वाइंडिंग में जुड़ जाते हैं। रोटर के अंदर थ्री फेस वाइंडिंग होती है, उस पर एक एक फेस की वाइंडिंग में वो जुड़ जाते हैं। जब रेजिस्टेंस उसके अंदर जुड़ता है तो मोटर का जो है वो स्टार्टिंग टॉर्क बढ़ जाता है और स्टार्टिंग करंट भी कम हो जाती है। स्टार्टिंग टॉर्क बढ़ता है तो मोटर को अपना ऑनलाइन भी, ऑन लोड भी उसको चालू कर सकते हैं। अब अपने से थोड़े बहुत कनेक्शन के बारे में समझते हैं। कनेक्शन में मोटर के स्टार्टर को जो सप्लाई देने के लिए स्टार्टर लगाते हैं वो ड्यूअल स्टार्टर ही अपने यूज़ करते हैं। अब उसके बाद में जैसे ड्यूअल स्टार्टर में समझते हैं, आर वाई बी अपनी थ्री फेज सप्लाई इनपुट कर दी, एक आई सी डी पी स्विच लगाया। स्विच लगा बाद में मेन कॉन्टैक्ट को जो है अपनों ने टू फेज सप्लाई की जरूरत पड़ती है, 440 वोल्ट पे ये ऑपरेट होता है, तो एक फेज सीधा दे दिया, एक फेज को कंट्रोलिंग करते हुए सीरीज में दे दिया, on push button, off push button और ओ एल सी के द्वारा सीरीज में होता हुआ ऑन मेन कॉन्टैक्टर में गया। जैसे ऑन, ऑन पुश बटन को ऑन किया, ऑन करने के बाद में ऑन पुश बटन को जैसे ही ऑन किया तो मोटर के मेन कॉन्टैक्टर के अंदर सप्लाई गई और सप्लाई जाने से क्या हो गया कि जो है मेन कॉन्टेक्टर जो है वो प्लेंजर को खींचेगा और खींचने पे ये तीनों मेन कॉन्टैक्ट जो है वो मैक हो जाएँगे। मैक होने पे सीधी सप्लाई अपनी इस, जो है स्लिप रिंग मोटर में गई। लेकिन रोटर अभी शुरू नहीं हुआ क्योंकि स्टेटर वाइंडिंग ने तो फ्लक्स बना दिया लेकिन रोटर वाइंडिंग ने फ्लक्स जनरेट नहीं किया क्योंकि इसका एक एक सिरा अभी ओपन है। अब सप्लाई अपनी सीधी यहाँ से इन पॉइंट पे आ गई, दूसरा पॉइंट यहाँ, तीसरा पॉइंट यहाँ आ गया और यहाँ से भी अपने कनेक्शन यहाँ के रुक गए क्योंकि ये आपस में शॉर्ट नहीं है, इनको शॉर्ट करना पड़ेगा। अब शॉर्ट करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो हैंडल है उस हैंडल को इस एरो की दिशा में घुमाएँगे। मान लीजिए अपना ये हैंडल यहाँ पहुँच गया, ये वाला पॉइंट यहाँ पहुँच गया, ये वाला पॉइंट यहाँ पहुँच गया। अब आप इमेज करें कि जब यह पॉइंट यहाँ होगा तो ये सारा जो रेजिस्टेंस है वो रेजिस्टेंस तीनों वाइंडिंग में जुड़ गया। अब वाइंडिंग में जब जुड़ा तो मोटर का जो रोटर का रेजिस्टेंस है वो बढ़ जाता है। जैसे ही मोटर के रोटर का रेजिस्टेंस बढ़ा तो टॉर्क के समानुपाती होता है, तो टॉर्क भी क्या हो जाएगा, स्टार्टिंग टॉर्क मोटर का बढ़ जाएगा और स्टार्टिंग करंट कम हो जाएगी, मोटर के जलने का खतरा नहीं रहता है। अब मोटर धीरे धीरे घूमना चालू करेगी, लोड को भी घुमाना चालू करेगी। जैसे जैसे मोटर के आरपीएम बढ़ेंगे या जैसे जैसे मोटर लोड के साथ घूमने लगेगी, अपने क्या करेंगे, इस रियोस्टेट को धीरे धीरे कम करेंगे। कम करेंगे तो जैसे जैसे रेजिस्टेंस कम होता जाएगा, सर्किट से बाहर निकलता जाएगा, वैसे वैसा मोटर जो है अपनी स्पीड पकड़ेगी। अब इसको जैसे जैसे बढ़ा रहे हैं, एक लास्ट कंडीशन आएगी कि जब ये वाला पॉइंट अपना यहाँ आ जाएगा, ये वाला पॉइंट अपना यहाँ आ जाएगा और ये वाला जो सिरा है वो यहाँ आ जाएगा। मतलब इस कंडीशन में क्या होगा कि तीनों जो रेजिस्टेंस है वो सर्किट से बाहर आ गए। जैसे कि मान लीजिए इस प्रकार से अपने दिखा सकते हैं। ये डॉटेड वाले जो हैंडल मैंने बनाए, इसका मतलब ये हो गया कि ये जो घूम करके लास्ट कंडीशन में यहाँ आ गए। अब वहाँ जब पहुँच गए तो तीनों रेजिस्टेंस जो है वो सर्किट से बाहर आ गए। जब तीनों सर्किट से बाहर आ गए तो रोटर पूरी तरह से शॉर्ट हो गया और रोटर जो है अपना पूरा आरपीएम पे घूमने लग गया। मतलब कि स्क्वाइल केज मोटर के तुलना में इसमें स्टार्टिंग टॉर्क भी जो है बढ़ जाता है और स्टार्टिंग करंट का मान भी कम हो जाता है। तो इस प्रकार से जो है अपने स्लिप रिंग मोटर के कनेक्शन किया। अब स्लिप रिंग मोटर के कनेक्शन को कनेक्शन तो सीख लिए, अब कनेक्शन करके और मोटर को चलाना सीखेंगे। अब हम समझेंगे कि स्लिप रिंग मोटर का कनेक्शन कैसे करते हैं। तो अपने पैनल के ऊपर आ गए हैं, ऐसी फेज वन स्लिप रिंग मोटर है ये, और ये जो मोटर है पूरा स्टार्टर, रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टर, और ये पूरा इसका पैनल है। अब अपने इसमें समझेंगे, सबसे पहले इसकी सप्लाई ऑन करते हैं। ये अपना ड्यूअल स्टार्टर है जिसको मोटर स्टार्टर वाइंडिंग को थ्री फेज सप्लाई देते हैं। थ्री फेज सप्लाई अपनी सीधी यहाँ से यहाँ आ जाएगी स्टार्टर वाइंडिंग, पहले इनपुट इसमें होगी, यहाँ से इसमें आएगी और ये फिर स्टार्टर के अंदर वाइंडिंग के अंदर चल जाएगी, जो कि अंदर डेल्टा बना रही है। रोटर की बात करेंगे तो रोटर से स्लिप रिंग से जो वायर आ रहे हैं वो इस टर्मिनल बॉक्स से बाहर निकल रहे हैं, जो वायर यहाँ जा रहा है और सीधे वायर वो इस पर आ रहे हैं, और ये अपना एक थ्री फेज जो है उन्होंने रियोस्टेट लगा रखा है। ठीक है, अब अपने इस मोटर को जो है चला के समझते हैं कि जो है किस प्रकार से मोटर स्टार्टिंग टॉर्क बढ़ाती हैं और स्टार्टिंग में आरपीएम कम रहते हैं इसको, या स्टार्टिंग करंट कैसे कम लेती है। ठीक है, तो सबसे पहले एमसीबी ऑन करते हैं अपने। एमसीबी ऑन होने के बाद में देखेंगे अपने लगभग 400 वोल्ट सप्लाई अपनी आ रही है। अब अपने इस मोटर को ड्यूअल स्टार्टर से इस मोटर को ऑन करूँगा। तो सबसे पहले मैंने जो पुश बटन उसको प्रेस करा तो मोटर देखो बिल्कुल धीरे धीरे घूमना चालू हुई। आप थोड़ा मोटर की तरफ ध्यान इंडिकेट करें, वापस चला रहा हूँ एक बार मैं, एक बार थोड़ा वापस ध्यान दें, वापस जब ऑन करूँगा तब देखना बिल्कुल मोटर धीरे धीरे घूमना चालू करेगी। ये जैसे मैंने प्रेस करा, ये मोटर देखो बिल्कुल धीरे धीरे घूमना स्टार्ट हुई और धीरे धीरे अपना आरपीएम की तरफ पूरा बढ़ रही। लेकिन फिर भी अभी तक भी पूरा आरपीएम इसने नहीं पकड़े, क्योंकि अभी रोटर वाइंडिंग के अंदर अपनों ने क्या कर रखा है, जो है रेजिस्टेंस इसके अंदर जोड़ा हुआ है। अब अपने धीरे धीरे क्या करेंगे, रोटर रेजिस्टेंस को अपने जो है कम करेंगे। तो रोटर रेजिस्टेंस कम करेंगे तो अपने ये देखिए मोटर की स्पीड बढ़ गई, देखना ये कम करिए मैंने वापस, ये स्पीड बढ़ गई। तो इस प्रकार से जो है अपने स्क्वायर के INDUCTION MOTOR के जो है की तुलना में SLIP RING MOTOR जो है वो किस प्रकार से स्टार्टिंग टॉर्क ज़्यादा करती है, तो क्या स्टार्टिंग टॉर्क कैसे बढ़ाती है, तो अपने रोटर के सीरीज में अपने ने रेजिस्टेंस लगा दिया, तो रेजिस्टेंस लगाने से इसका स्टार्टिंग टॉर्क बढ़ जाता है। अब जब वापस इसको बंद करनी होती है तो बंद करने आप डायरेक्ट सीधी बंद कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जब भी अपने को वापस दोबारा मोटर अगर चलानी होती है तो अपने को सबसे पहले रोटर जो रेजिस्टेंस है उसको जीरो पे लाना पड़ेगा और फिर अपने मोटर को स्टार्ट करनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो इस प्रकार से मोटर स्टार्ट करेंगे। अब जैसे वापस चलाएंगे अपने तो ये मोटर घूमने लग जाएगी अपने, ठीक है ना। इस प्रकार से जो है अपने आ, पूरी एक जो है SLIP RING MOTOR के बारे में CONNECTION भी समझे और स्टार्ट कैसे करते हैं वो समझा। और मोटर में डिफरेंस, स्क्वायरल केज MOTOR में और इस मोटर में मेन डिफरेंस ये होता है कि इसका स्टार्टिंग टॉर्क जो होता है वो एडवांटेज ये होता है कि स्टार्टिंग टॉर्क जो होता है वो ज़्यादा, ज़्यादा उठा सकते, स्टार्टिंग टॉर्क हाई होता है इसका और स्टार्टिंग में करंट इसकी कम हो सकती है, ठीक है। तो इसमें मोटर वाइंडिंग जलने का खतरा नहीं रहता है। धन्यवाद।